इसलिए समस्या का समाधान नहीं हो रहा है, क्योंकि बीजेपी को चुनाव जीतना ज्यादा महत्वपूर्ण है, देश से कोई मतलब नहीं। उसके साथ भारत सरकार समझौता करती है और आपको नहीं मालूम है कि क्या समझौता हुई है, क्योंकि ये ढोंगी राष्ट्रवादी देश के आंतरिक और देश की सुरक्षा के लिए सचमुच में खतरनाक है। इस तरह से देश की सुरक्षा के साथ खिलवाड़ किसी सरकार ने नहीं किया जितना मोदी जी के सरकार ने किया है। आप सबको नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल, जोहार। आज का प्रेस कॉन्फ्रेंस नागा समस्या का समाधान के विषय में है। एक मशहूर हिंदी गाना है, झूठ बोले कौवा काटे, और इस संदर्भ में मैं प्रेस को जो है एक सम्मान और एक सकारात्मक रूप में जो है कौवा बोल रहा हूं, इसको गलत मत लीजिएगा। लेकिन ये उम्मीद हमेशा रहती है कि प्रेस और आप सब यहाँ पर जो उपस्थित लोग हैं, बहादुर पत्रकार हैं, लेकिन आपके ऊपर जिस तरह से दबाव है हमेशा, मैं समझता हूं, बट हम यही उम्मीद करते हैं, ये उम्मीद करते हैं कि किसी दिन जो है इस तरह का दबाव जो है आपके ऊपर से हट जाएंगे। लगातार मोदी जी और भारतीय जनता पार्टी इस देश के सामने ड्रामेबाजी, झूठ, दुष्प्रचार के माध्यम से जनता को गुमराह कर रही है। अब आपको याद होगा, मैं एक फोटो दिखाना चाहता हूं। ये फोटो है 3 अगस्त 2015 का। प्रधानमंत्री जी भाषण दे रहे हैं। आपको याद होगा उस दिन सभी टीवी चैनल में हेडलाइन ऐसे चल रहे थे कि ऐतिहासिक 70 साल में कुछ नहीं हुआ। पृथ्वी तो छोड़ दीजिए, मंगल ग्रह तक ये लोग पहुंच जाएंगे, क्योंकि अब तो मोदी जी के जो उपलब्धियां जो है, जिस तरह से हम लोग दर्शाते हैं, तो नागा समस्या का समाधान के बारे में मोदी जी ने 3 अगस्त 2015 में एक बहुत बड़ा कार्यक्रम आयोजित किया था उनके निवास में, और आपको बताया गया था कि नागा समस्या का समाधान हो गया है।
एंकर कूद रहे थे उस वक्त, जेसीबी था नहीं तो इसलिए एक कुर्सी से दूसरे कुर्सी तक कूद रहे थे। जेसीबी होती तो जेसीबी के पर कूद जाते। वैसे समाधान जिसका कोई प्रतिलिपि कहीं पर भी उपलब्ध नहीं है। प्रेस के ऊपर दबाव तो मैं समझ सकता हूं, अब तो ये रिपोर्ट भी नहीं कर सकते कि क्या समाधान है। 2015 से 2022 तक आप लोग को सार्वजनिक रूप से सरकारी, सरकारी अधिक, अधिकृत रूप से किसी को नहीं मालूम है कि ये क्या एग्रीमेंट है। भारत सरकार और एक प्रदेश के बीच में जो समझौता हो रही है और उनके जो संबंधित संगठन है, नागा आर्म ग्रुप, एनएससीएन और उनके अलग-अलग आर्म ग्रुप्स जो नागालैंड में है, उसके साथ भारत सरकार समझौता करती है और आपको नहीं मालूम है कि क्या समझौता हुई है, क्योंकि ये ढोंगी राष्ट्रवादी देश के आंतरिक और देश की सुरक्षा के लिए सचमुच में खतरनाक है। इनके लिए चुनाव जीतना, अगर चुनाव जीतेंगे और देश खतरे में चली जाएगी तो कोई आपत्ति नहीं है, चुनाव जीतना चाहिए। इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के माध्यम से मैं बताना चाहूंगा कि इस देश में इस तरह से देश की सुरक्षा के साथ खिलवाड़ किसी सरकार ने नहीं किया जितना मोदी जी के सरकार ने किया है। नागालैंड इस देश का एक बहुत ही खूबसूरत और बहुत ही महत्वपूर्ण प्रदेश है। इंटरनेशनल अंतर्राष्ट्रीय बॉर्डर भी है। वहां के लोग, वहां की संस्कृति, वहां के भाषा, वहां के हैंडलूम आप देख लीजिए। उस प्रदेश में लगातार जब कांग्रेस की सरकार रही और अन्य सरकार के समय 25 साल से लगातार कांग्रेस पार्टी और बाकी सरकार ने भी ये सुनिश्चित किया गया, सुनिश्चित किया था कि वहां पर सीज फायर बरकरार रहेगी 25 साल से। 3 अगस्त को मोदी जी ने एक बड़ा प्रेस कॉन्फ्रेंस बुलाया। उस प्रेस कॉन्फ्रेंस के बारे में मैंने आपको बताया। उसमें एनएससीएन के मुवा जी, मुवा जी उपस्थित थे, राजनाथ जी थे, डोभाल जी थे और भारत सरकार की तरफ से आर एन रवि साहब थे जो वर्तमान में राज्यपाल हैं तमिलनाडु में।
उस वक्त यह बताया गया था कि हमने 60 साल का समस्या का समाधान किया है। उसके बाद Naga civil society, Naga civil society ने एक नागा पॉलिटिकल ग्रुप का गठन किया था। नागा पॉलिटिकल ग्रुप, क्योंकि इसमें थोड़ा सा मैं विस्तार में इसलिए जा रहा हूं क्योंकि ये बहुत ही महत्वपूर्ण बात है और ये देश की जो है सुरक्षा और देश के अखंडता से जो है संबंध रखता है। तो नागा पॉलिटिकल ग्रुप ने जो एक वर्किंग कमेटी बनाया था, नागा पॉलिटिकल ग्रुप ने 17 नवंबर 2017 में साइन किया था कि ये जो समाधान जो प्रधानमंत्री जी बोल रहे हैं और राजनाथ सिंह जी बोल रहे हैं और डोभाल जी बोल रहे हैं, इसका जो है जल्द से जल्द लागू किया जाए। ठीक है। अक्टूबर 31 अक्टूबर 2019 में रवि साहब बोलते हैं कि हमने समाधान कर दिया, प्रॉब्लम सॉल्व्ड। नरेंद्र मोदी जी तो मुमकिन है सॉल्व्ड, किसी को मालूम नहीं कि वो कागज क्या है, क्या सॉल्यूशन है, देश के जो है देश के ऊपर क्या प्रभाव पड़ेगा, कोई चर्चा नहीं। उसके बाद 60 पार्लियामेंट्री एमएलएस, क्योंकि नागालैंड में विचित्र स्थिति है, पूरी 60 के 60 जो है सरकार में है, एक ही ऑपोजिशन पार्टी है, वो कांग्रेस पार्टी है जो बाहर है। 60 MLAs belong to the government of Nagaland. इन्होंने ये कहा था कि ये जो एग्रीमेंट हुआ है उसमें एनडीटीपी, बीजेपी, एमपीएफ ये सब लोग हैं, यूडीए गवर्नमेंट है। उन्होंने कहा था कि आपको जिस नागा समस्या का समाधान, the Naga solution should be implemented, we approve it. अब आप फास्ट फॉरवर्ड कीजिए, नलिन कोहली जी बीजेपी के जो इंचार्ज हैं वो पहुंचते हैं दीमापुर और वो एग्रीमेंट करते हैं सीट अरेंजमेंट बिटवीन रियो जी के पार्टी एंड बीजेपी। कोई चर्चा नहीं है एग्रीमेंट का, क्योंकि बीजेपी को नागालैंड या देश से कोई मतलब नहीं है, सिर्फ चुनाव जीतना है। अगर वो चुनाव जीतेंगे और देश हारेगा तो कोई समस्या नहीं है। अगर गलती से देश को फायदा होगा उनका चुनाव जीतने से, तब उनको आपत्ति नहीं है। लेकिन ऐसी ढोंगी राष्ट्रवादी पार्टी की हरकत के बारे में और जानकारी लीजिए। नलिन कोहली जी जाते हैं और एक समझौता करते हैं। उसके बाद ये कहते हैं कि नागा समस्या का समाधान हो जाएगा। पर 2015 में माननीय प्रधानमंत्री जी ने तो बोल दिया कि समस्या का समाधान हो गया है, तो नलिन कोहली जी क्या बोल रहे हैं, होने वाला है। तो आप जान सकते हैं कि पिछले सात साल में टीवी चैनल से लेकर के पत्रकार लोग को जो है बुला बुला करके आपको जो है गुमराह कर रहे थे प्रधानमंत्री जी और ये भारत सरकार। आपने भी छापा, सब लोग ने हेडलाइन छापा।
टीवी के हेडलाइंस थे, प्रश्न चिन्ह, क्या साठ साठ साल में इस तरह का समस्या का समाधान हुआ कि नहीं? सब हेडलाइंस जो है चले। अभी तक समस्या का समाधान नहीं हुआ है, ना आपको जानकारी ना हमको जानकारी है। एनएससीएन ने उस कागज़ को लीक किया है, लेकिन सरकार ने जो है सार्वजनिक नहीं किया है। ठीक है? अब दूसरी तरफ़ मैं आपको इतिहास में थोड़ा सा ले जाना चाहता हूँ। असम एकॉर्ड 15 अगस्त 1985 राजीव गांधी जी के नेतृत्व में हमने साइन किया था। आपको याद होगा, उस एकॉर्ड के बाद हम चुनाव हार गए। असम गना असम गण परिषद की सरकार वहाँ पर जो है गठित की गई 1985 छियानवे में फिर से हुई। कांग्रेस पार्टी, क्योंकि कांग्रेस पार्टी हमेशा देश के बारे में सोचती है, हमको मालूम था कि उस एकॉर्ड से हम हारेंगे चुनाव, लेकिन मोदी जी जो है चुनाव हारने के लिए तैयार नहीं है नागालैंड, लेकिन भारत को कुछ भी हो जाए लेकिन बीजेपी चुनाव नहीं हारे। दूसरे तरफ़ कांग्रेस पार्टी ने जो असम में जो एकॉर्ड करके जो है असम एकॉर्ड साइन करके, समझौता साइन करके हम चुनाव हारे। हमको मालूम था कि हम चुनाव हारने वाले हैं, लेकिन देश सर्वोपरि है, देश सर्वोपरि है, लेकिन not for mister Modi. पाँच अगस्त को इस साल के नागालैंड पीपल्स एक्शन कमेटी ने एक बहुत बड़ा प्रदर्शन किया था दीमापुर में, और उनकी मांग रही है कि जल्द से जल्द नागा समस्या का समाधान हो। वही समाधान, वही समस्या का समाधान जो मोदी जी ने कहा कि 2015 में उन्होंने कर दिया है। अमित शाह जी अब बोलते हैं 2024 के बाद, 24 के बाद नॉर्थ ईस्ट के समस्या का समाधान होगा। तो मैं आपसे एक प्रश्न करना चाहता हूँ कि यह किस देश के टीवी रिपोर्टर्स और अखबार के कोई कोई मान सम्मान, ये सरकार को जो है कोई ध्यान नहीं है। आपने तो सब लोग ने रिपोर्ट कर दिया कि मोदी सरकार ने समस्या का समाधान कर दिया, और क्योंकि इन्होंने समाधान नहीं किया, प्रॉब्लम क्या है? वन नेशन वन टैक्स आपने सुना मोदी जी का भाषण। नागालैंड में वन स्टेट 18 टैक्स है, 18 टैक्स है आर्म्ड ग्रुप्स के माध्यम से। वहाँ की जनता के ऊपर 18 आर्म्ड ग्रुप्स अपने टैक्स लगाती है। वन नेशन वन टैक्स तो छोड़ दो भाई साहब, वन स्टेट 18 टैक्स है, फिरौती। दूसरा सबसे बड़ा आरोप मैं आपको बताना चाहता हूँ, इस समस्या का समाधान क्यों नहीं हुआ, और ध्यान से सुनिए, ये देश के खिलाफ एक बहुत बड़ा षड्यंत्र है। वर्तमान मुख्यमंत्री जी जो बीजेपी के एलाई हैं, उनके जो पूरी राजनीतिक संरक्षण जो है एनएससीएन आईएम से है। सुन लीजिए प्लीज गंभीरता से इस बात को जो है please note it down very seriously. उनके जो पूरे चुनाव में एनएससीएन आईएम वो लोग मदद करते हैं चुनाव जीतने में। मेरे साथी रणजीत जी भी हैं। हाल में एक प्रदेश में चुनाव हुआ था, उसमें पूरे सीट पर, पहाड़ी वाली सीट में जो है इस संगठन का जो है दुष्प्रभाव से बीजेपी चुनाव जीती। विस्तार में आपको बता सकते हैं। तो इस देश के अखंडता के खिलाफ करने वाली संगठन भारतीय जनता पार्टी और उनके सहयोगी दल, रियो जी के दल, मुख्यमंत्री जी के दल को जो है सहयोग करके चुनाव जितवाते हैं, इसलिए समस्या का समाधान नहीं हो रहा है। क्योंकि बीजेपी को चुनाव जीतना ज्यादा महत्वपूर्ण है, देश से कोई मतलब नहीं है। आपने सरदार पटेल को कभी सुना है कि देशभक्ति, देशभक्ति, देशभक्ति बोलने के लिए हम देशभक्त हैं, हम देशभक्त हैं? आपने गांधी जी को कभी सुना था कि हम देशभक्त हैं? आपने नेहरू जी को कभी सुना था? ये ढोंगी राष्ट्रवादी को जो हमेशा छत पर चिल्लाते चिल्लाते रहते कि हम देशभक्त हैं, ये प्रॉब्लम है। क्योंकि एनएससीएन आईएम के माध्यम से, एक आम ग्रुप के माध्यम से ये चुनाव जीतना चाहते हैं फिर से तेईस में, इसीलिए समझौता नहीं हो रहा है, समाधान नहीं हो रहा है। तो here is a government which is in connivance to win elections through armed groups. आप लोकतंत्र की बात कर रहे हो, इनको तो सिर्फ नागालैंड में सरकार बना के लूटने का जो उद्देश्य, देश से कोई मतलब नहीं है, इसलिए समस्या का समाधान नहीं हो रहा है।